मेरे हाथों में नौ नौ चूड़ियाँ हैं, थोड़ा ठहरो सजन मजबूरियाँ हैं।
दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं चूड़ियों को लेके। जैसे कि आप देख सकते हैं ढेर सारी चूड़ियाँ हैं, क्योंकि आप लोगों के बहुत सारे सवाल आए हैं जिसमें आप लोगों ने मुझसे पूछा है हमें पुरानी चूड़ियों का क्या करना चाहिए, चूड़ियाँ किस दिन पहनना चाहिए, चूड़ियों को किस रंग का पहनना चाहिए, कौन सी चूड़ी पहननी चाहिए, कौन सी चूड़ी नहीं पहननी चाहिए, चूड़ियों का क्या करें क्या ना करें। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाली हूँ चूड़ियों के कुछ ऐसे चमत्कारी फ़ायदे जिनसे कि आपकी किस्मत ज़रूर जग जाएगी। नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल Neeta Vikram में आपका स्वागत है। मैं हूं आपकी दोस्त नीता। आप सब कैसे हैं दोस्तों ये बताने के लिए हमेशा की तरह कमेंट सेक्शन में जय माता रानी ज़रूर लिखिए। माता रानी हमें हमेशा खुश रहने का आशीर्वाद देती हैं, हमारा कल्याण करती हैं। दोस्तों आप अपने इष्ट गुरु भगवान माता पिता का भी नाम ज़रूर लिख सकते हैं। जो भी मेरे भाई बहन हमेशा जय माता रानी लिखते हैं उन सबको मैं ढेरों धन्यवाद देती हूँ। दोस्तों बहुत खुशी होती है आप मेरी बात मानते हैं, अपने इष्ट गुरु भगवान माता पिता का नाम लेते हैं, क्योंकि दोस्तों ये सब बातें आपकी ज़िंदगी में एक पॉजिटिव इफेक्ट देती हैं और आपकी तरक्की तभी होगी जबकि ज़िंदगी में पॉजिटिविटी होगी। तो ऐसा हमेशा करते रहना चाहिए, इसलिए मैं आपको याद दिलाती रहती हूँ। और अगर आज दोस्तों आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए, उसके बाजू में बनी हुई घंटी या बेल के निशान को भी प्रेस करिए। निःशुल्क है, फ्री है दोस्तों, तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आज का वीडियो आपको पसंद आता है, इन्फॉर्मेटिव लगता है, अच्छा लगता है तो लाइक करिए, कमेंट करके मुझे बताइए वीडियो आपको कैसा लग रहा है। दोस्तों आप जब लाइक करते हैं तभी मुझे पता पड़ता है कि वीडियो आपको पसंद आ रहा है या कमेंट करते हैं। तो दोस्तों लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों मैंने थोड़ी दिन पहले एक वीडियो बनाया शिव पुराण के अनुसार श्रृंगार के क्या नियम है जो माँ पार्वती हमें बता रही हैं। उन्होंने हमें बताया है कर आभूषण। दोस्तों सुहागिन स्त्री को हाथ में चूड़ी ज़रूर पहननी चाहिए। उन्होंने ऐसा बताया है अगर आप बहुत सारा श्रृंगार नहीं भी कर पा रहे हैं तो कर आभूषण यानी हाथ की चूड़ी पहननी चाहिए। यानी ये सुहाग की एक ऐसी निशानी है जो हर सुहागिन स्त्री को पहनना चाहिए। अब जैसे आप बहुत सारी बातें मुझसे पूछ रहे हैं तो मैंने बहुत सारे जो वेद पुराण हैं, जो भी हमारे पास ग्रंथ हैं, मैंने कोशिश करी कि मैं देख के आपको बताऊं कि कुछ ऐसा लिखा हुआ है कि हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों ऐसा कुछ भी कहीं लिखा हुआ नहीं है कि हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। ज़्यादातर जो बातें हैं वो हमें सुनते सुनाते हुए लोगों से पता पड़ रही हैं या बड़े बुज़ुर्ग बता रहे हैं कि आप सुहागन हो तो ये करो या ये नहीं करो। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा अंधविश्वास में जाने की बहुत ज़रूरत नहीं है। हर चीज़ों को आप सोचिए, खुद आप तरह से उनका एनालिसिस करिए कि ये सही है या ये गलत है, या फिर अगर आप मानना चाहते हो तो वैसे ही उन चीज़ों को मान लो और करो। अब जैसे सबसे पहला सवाल आता है पुरानी चूड़ियों का हम क्या करें। पुरानी हो गई है दोस्तों चूड़ी, अब चाहे वो कांच की हो या कोई सी भी हो, तो आप फेंकना चाहो तो उसको फेंक सकते हो। फेंकने के लिए दोस्तों आप डस्टबिन में फेंक दो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो चीज़ चीज़ पुरानी हो गई है। या तो आप उसे किसी और को पहनने के लिए दे दो। अब अगर जैसे आ, सोने की चूड़ी है, चांदी की चूड़ी है, तो आप उसे जाके ज्वेलर को वापस कर सकते हो। उसके बदले या तो आप पैसे ले लोगे या नई चूड़ी बनवा लो।
तो ये जो अगर आपकी चीज़ें पुरानी हो गई हैं तो उनका क्या करें या ना करें, सुहागन स्त्रियाँ ख़ासतौर पे इस चीज़ को लेके बहुत ही ज़्यादा टेंशन में रहती हैं, डरी हुई रहती हैं कि हम फेंक सकते हैं या नहीं फेंक सकते। तो आप फेंक सकते हो, बस ये है कि जब आपकी जैसे शादी की जो चूड़ियाँ होती हैं, शादी में आपके सुहाग की चूड़ी चढ़ती है तो वो आपको ज़रूर पूरी पहननी चाहिए जब तक कि वो चूड़ियाँ टूट ना जाएं। तो शादी में अगर आपको जो सुहाग की चूड़ी मिली है जो ससुराल की तरफ से आती है, उन्हें संभाल के रखना चाहिए और जितने लंबे समय तक आप उन्हें पहन पाओ तब तक आपको ज़रूर वो चूड़ियाँ पहनना चाहिए। अब हम इसके बाद बात कर लेते हैं तो जैसे आप चूड़ियाँ पहनते हो तो आपको एकदम से हाथ खाली नहीं करना चाहिए, ऐसा कहा जाता है। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि हमें पता नहीं होता, जैसे अगर हमने दिन के समय चूड़ी पहन रहे हैं तो तब कौन सा चौघड़िया चल रहा है, राहु काल है, क्या है क्या नहीं, तो इसलिए ये सेफर साइड पे कह दिया जाता है कि हाथ एकदम खाली मत करो, एक आध चूड़ी छोड़ दो फिर आप चूड़ी चेंज कर लो। एकदम से हाथ खाली कर देते हैं तो क्या होता है, अपशगुन कहा जाता है। तो अब हमें पता नहीं है, तो इसमें हम क्या करें, अगर घर में मोली हो या कलावा रखा है ना, तो आप एक कलावा अपने पास रख लो, एक इतना लंबा कलावा काट के जब भी चूड़ी चेंज करना है अपने हाथ पे वो कलावा थोड़ा सा बांध लिया, चूड़ियाँ उतारी, चेंज कर ली, कलावा निकाल के रख लिया। ऐसे आपने दूसरे हाथ में भी करना है कि कलावा बांधा और फिर उस पर आपने चूड़ियाँ चढ़ाई, चेंज करा, तो आपको एकदम से क्या होगा, हाथ खाली नहीं होगा। तो आप या तो कोई और रंग का धागा भी आप ला के रख सकते हो, वो भी ईजी वे है, या तो आप बालों में जो रबर बैंड लगाते हो कलरफुल रेशमी रहते हैं, उनको भी पहन के आप चूड़ी चेंज कर सकते हो। तो ये अगर आप इस बात में विश्वास करते हो कि एकदम हाथ खाली नहीं होना चाहिए, तो ये मैंने आपको उपाय बताए, आप ऐसा करके कर सकते हो। तो इससे एकदम से क्या हाथ खाली नहीं होगा और आप आराम से चूड़ियाँ पहन लो, किसी तरह का अपशगुन नहीं होगा। अब नेक्स्ट बात आती है कि चूड़ी पहनते समय हमेशा पहले सीधे हाथ से पहनो। तो सीधे हाथ से क्यों पहनो, क्योंकि हम घर के काम करते हैं, सुहागिन जो स्त्रियाँ होती हैं, शादीशुदा लेडीज़ होती हैं, उनके दोनों हाथों का ना साइज़ आप देखोगे ना, सब बोलेंगे कि एक सा नहीं होता। सीधे हाथ का साइज़ थोड़ा बड़ा होता है, उल्टे हाथ का थोड़ा सा छोटा होता है, क्योंकि आप घर के काम करते हो तो हाथ कड़क हो जाते हैं। तो हमेशा सीधे हाथ से इसलिए पहले चूड़ी पहनते थे जिससे कि चूड़ी का नाप सही मिले। तो दोस्तों अब यही मान्यता धीरे धीरे करके हो गई कि सीधे हाथ में चूड़ी पहनते हैं सबसे पहले, शगुन अपशगुन से जोड़ने लगे लोग। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, बट अब लोगों ने बना लिया है और अगर आपका मन करता है तो आप इस चीज़ को मान सकते हो कि सीधे हाथ में ही सबसे पहले चूड़ी पहनो। एक और मान्यता यहाँ पे आती है कि सीधे हाथ में हमें ज़्यादा चूड़ी पहननी चाहिए, उल्टे हाथ में कम चूड़ी पहननी चाहिए। ये भी इसलिए दोस्तों कि पहले ना लोग चूड़ी पहनते थे और उसके बाद वो महीने भर तक या फिर जो भी समय होता था तब तक बार बार रोज़ रोज़ चूड़ी फैशन के लिए नहीं चेंज करते थे। वो चूड़ी पहनते थे क्योंकि वो सुहाग के लिए चूड़ी पहन रहे हैं, उनको अच्छा लगता था उनके हाथों में भरी हुई चूड़ियाँ रहें।
और सीधे हाथ से सारे काम करने होते थे, घर में कपड़े धोने, बर्तन करने, झाड़ू पोछा करना है, तो क्या होता है काम करने में चूड़ी टूटती थी। तो आप वो लोग हमेशा क्या करते थे, सीधे हाथ में थोड़ी सी चूड़ी ज़्यादा इसलिए पहनाते थे कि जिससे अगर चूड़ी टूटे भी ना तो एकदम से सीधा हाथ खाली नहीं हो जाए, तो इसलिए सीधे हाथ में थोड़ी ज़्यादा चूड़ी पहनाते थे। तो ये धीरे धीरे करके ये भी एक मान्यता बन गई कि सीधे हाथ में चूड़ी ज़्यादा पहननी चाहिए। ऐसा कोई नियम नहीं था, पर यह मान्यता बन गई है। अब एक और बात आती है कि चूड़ी एकदम से जैसे आप नहा के आए हो, बाल खोल के बैठे हुए हो, तब आप चूड़ी मत पहनो। हमेशा जब भी चूड़ी पहनो पहले बाल बना लो या सर को ढक लो, फिर चूड़ी पहनो। मैंने अपने घर में पूछा ऐसा क्यों होता है, तो इन्हें जैसे सब लोग बताते हैं क्या होता था पहले के समय में, पहले के समय में नहीं अभी भी कहीं कहीं होता है कि जैसे किसी के साथ कुछ बुरा हो गया तब वो बाल खोल के चूड़ी वूड़ी बदलना होता है, तो उस अपशगुनी के कारण यानी वो जो रिचुअल चले आ रहे हैं तो इसलिए मना करा जाता है। वैसे भी तो सोचता है तो बाल बांध के या थोड़ा तैयार होने के बाद आप चूड़ी चेंज कर लोगे तो अच्छा है। आप एकदम नहा के आते हो गीले बालों से, खुले हुए बालों से स्पेशली कभी भी कोई भी सुहाग का जो सामान है हमें वो नहीं करना चाहिए। नहा के आने के बाद थोड़े से बाल सूख जाए, आप उन्हें बांध लो, उसके बाद ही आपको हमेशा सोलह श्रृंगार करना चाहिए या तैयार होना चाहिए। एक ऐसा नियम आप बना लो तो अच्छा है। ये भी दोस्तों मान्यता के अनुसार है, ऐसा कहीं लिखा नहीं हुआ है क्योंकि सब लोग मानते हैं इसलिए मैं आपको ये बात बता रही हूँ। अंधविश्वास बिल्कुल नहीं फैला रही हूँ। मन करे तो मान सकते हो और नहीं करे तो मत मानो, उसमें कोई भी ऐसी ज़बरदस्ती नहीं है। अब इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं चूड़ी का, यानी आप किस दिन पहनो किस दिन नहीं पहनो। तो दोस्तों जो मंगलवार का दिन होता है ना, ये बहुत कड़क दिन होता है, इसे खरबार कहा जाता है। बहुत सारे लोग ऐसा मानते हैं कि मंगलवार के दिन ख़ास तौर पे सुहाग का सामान बदलना नहीं चाहिए, नहीं पहनना चाहिए, एकदम से है ना नया सामान उस दिन नहीं वापरना चाहिए। तो अगर आप भी इस चीज़ को मानना चाहो तो मान सकते हो। अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं चूड़ियाँ किस तरह से पहननी चाहिए। तो दोस्तों सबसे जो अच्छी चूड़ी होती है मैं आपको बताती हूँ, वो लाख की होती है। लाख की चूड़ी आप पहनो बहुत सौभाग्यशाली होती है। लाख बनता है पीपल से, पीपल में विष्णु जी का वास होता है, पलाश के पेड़ से लाख बनता है। ऐसे जो जो भी पेड़ है ना जिन पे लाख बनता है वो सब ज़्यादातर पेड़ भगवानों के प्रिय हैं, क्योंकि लाख की खेती होती है और लाख बहुत ही शुद्ध होता है। तो हर सुहागिन स्त्री को अपने श्रृंगार में लाख की चूड़ी ज़रूर पहननी चाहिए। और सबसे अच्छा फ़ायदा ये है कि दोस्तों लाख अगर ख़राब हो जाए तो कचरे में मत फेंको उसको, उसको आप दोबारा दुकान वाले के पास ले जाओ, वो उसकी नई चूड़ी बना के आपको दे देगा। तो लाख की चूड़ी का किसी भी तरह से अपमान नहीं होता है, इसके हर फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। आप पहनोगे तो आपके देखने में भी अच्छी लगेगी और इसका बिल्कुल भी यानी सुहागिन स्त्रियों के लिए सबसे ज़्यादा अच्छी लाख की चूड़ी होती है। इसके अलावा हम बात करें कांच की चूड़ी, कांच की चूड़ी को दोस्तों चंद्र से जोड़ के देखा गया है। तो जो चंद्र हमारा ग्रह है ये हमारे मन को कंट्रोल करता है। अगर सुहागिन स्त्री या घर को चलाने वाली स्त्री का मन अच्छा रहेगा तो उसका घर में वो खुशी रहेगी और वो खुशी रहेगी तो बाकी के लोग भी खुश रहेंगे। तो दोस्तों कहा गया है कि चंद्र की जो सबसे ज़्यादा दोस्ती है ना वो बुध से है।
और बुध का रंग है हरा। हरे रंग की चूड़ी पहनने से स्त्री के मन को ज़्यादा प्रसन्नता प्राप्त होती है या वो ज़्यादा शुभ कारक होती है। साथ ही साथ नारंगी रंग की चूड़ियाँ भी बहुत फ़ायदा करती हैं। तो अगर आप हमेशा जो चूड़ी पहनते हो तो अगर आप मुझसे पूछोगे तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी आप हरे रंग की चूड़ियाँ हर दिन पहन सकते हो या आपको फ़ायदा करेंगे। के बाद बात करते हैं जो चांदी की चूड़ी होती है। चांदी भी क्या चंद्र का ही प्रतीक है, पर ये आपके मन को शांत कर देता है। तो कई बार ऐसा कहा जाता है शादीशुदा स्त्री को केवल एक धातु की चूड़ी नहीं पहनना चाहिए, केवल चांदी की चूड़ी नहीं पहनना चाहिए। तो दोस्तों वो हमेशा मिक्स करके पहनने के लिए बोलते हैं कि आप उसके साथ कुछ कांच की चूड़ी पहन लो, ये भी मान्यता के हिसाब से है। तो आप जिस तरह से भी इस चीज़ को मानना चाहो आप वैसे पहन सकते हो। और जैसे संतान साथी की जब पूजा होती है तो चांदी की चूड़ी लड़के की माँ चढ़ाती है और वही चूड़ी को वो फिर सीधे हाथ में पहनती है। पूजा में भी यूज़ होता है, पर सुहागिन स्त्रियाँ केवल इसको अकेले पहनने से मना करती हैं। अब हम बात करते हैं इसके बाद जो सोने की चूड़ियाँ होती हैं या सोने के कड़े होते हैं। कई लोग बोलते हैं कि अकेले केवल सोना नहीं पहनना चाहिए। क्यों क्यों नहीं पहनना चाहिए? क्योंकि सोना बृहस्पति का प्रतीक होता है और बहुत ज़्यादा अगर आप सोना पहन लोगे तो बृहस्पति कुछ ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा और आपके अंदर बहुत घमंड बढ़ जाएगा। तो दोस्तों कोई भी ये नहीं चाहता कि वो घमंडी या बुरा दिखे। तो आप जब भी पहनो चीज़ें बैलेंस करके पहनो, कोई भी चीज़ अति में हमें अपने हाथ में नहीं पहननी चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं हीरे की चूड़ी या हीरे के कंगन के बारे में। तो हीरा क्या है? शुक्र का प्रतीक है, जो ज़िंदगी में वैभव लेके आता है, खूब खुशियाँ लेके आता है, धन लक्ष्मी लेके आता है। ये होता भी उन्हीं लोगों के पास है कि जिनके पास पैसा होगा तभी वो हीरा खरीदेंगे। तो शुक्र का और हीरे का संबंध होता है आपस में। पर अगर जैसे आपका शुक्र अच्छा नहीं है, घर में बहुत तंगी चल रही है, आप जैसे तैसे करके पति को परेशान करके बोलो नहीं मैं तो हीरे के कंगन पहनूंगी, पहन भी लोगे तो नुकसान हो जाएगा क्योंकि शुक्र अच्छा नहीं है। तो आप हमेशा जो भी चूड़ी पहनो वो ये ध्यान रख के पहनो कि आपके कौन से ग्रह अच्छे हैं या कौन से नहीं है। सबसे बेस्ट है मैं ये बोलूँगी आपको, आप लाख की चूड़ियाँ पहनो, कोई भी चूड़ी पहनो उसके साथ में पहनो। अकेले एक ही तरह के ग्रह की चूड़ियाँ नहीं पहननी चाहिए। बहुत सारी सोने सोने की, खाली सोने की या खाली चांदी की या खाली हीरे के कंगन या चूड़ी नहीं पहननी चाहिए। हाथ में लाख डाल लो, कांच की चूड़ी डाल लो और उसके साथ मिला के कंगन पहनना चाहो तो पहन सकते हो, बहुत शुभ है। इस तरह से दोस्तों हर एक चीज़ के अपने फ़ायदे होते हैं। इन फ़ायदों के अनुसार जब आप अपने घर में चूड़ियाँ पहनोगे या सोलह श्रृंगार करोगे तो आपकी किस्मत बहुत चमकती है, आपकी ज़िंदगी में आपकी बहुत प्रोग्रेस होती है, आपके घर में जो माहौल बनता है वो बहुत अच्छा माहौल बनता है। भगवान पे सुहाग का सामान चढ़ाओ या कुछ भी चूड़ियाँ खास तौर पे चढ़ाओ ना, तो हमेशा ऑड नंबर में चढ़ाना चाहिए। सात चढ़ा दो, पाँच चढ़ा दो, कभी भी इवन नंबर में नहीं चढ़ाना चाहिए। ऐसा भी बड़े बूढ़ों ने मान्यता के हिसाब से मान-, बताया है। और जो चूड़ी होती है ना वो चंद्र होती है। जब आप यानी आपकी माँ आपको चूड़ी दे तो आपका चंद्र मजबूत होता है, या आपकी सास देती है तो भी आपका चंद्र मजबूत होता है। ज़रूर पहननी चाहिए जब भी आपकी माँ या सास आपको चूड़ी दें। और हमेशा बोलना चाहिए उन लोगों को कि वो जब आपको चूड़ियाँ देना तो ऑड नंबर में दें। किसी भी सुहागिन स्त्री को आप भी दो, अगर किसी को आप अगर जैसे अपनी सास को देते हो, जब जैसे करवा चौथ हो तो आप जो सुहाग की पिटारी बना रहे हो उसमें चूड़ियाँ भी रखो, या सास के लिए बिछे इत्यादि रखो, जो भी सुहाग का सामान है वो ज़रूर देना चाहिए। जब भी आप किसी को चूड़ियाँ दो, किसी सुहागिन स्त्री को खास तौर पे, तो हमेशा ऑड नंबर में दो, ऐसा बड़े बूढ़ों के द्वारा बताया गया है। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज मैंने आपको जो जानकारी दी है कि चूड़ी पहन के कैसे आपकी किस्मत चमक सकती है, या चूड़ी पहनने में किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। कभी अपशगुन में ज़्यादा नहीं पड़ना चाहिए, बहुत ज़्यादा दिल को वहम नहीं लगाना चाहिए, ऐसा होगा तो ये बुरा हो जाएगा, वैसा होगा तो वो बुरा हो जाएगा। कोई अपशगुन नहीं होता, सुहाग का सामान है। इस तरह से दोस्तों जो चूड़ियों को लेके हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए, ये सब मैंने आज आपको बहुत डिटेल में बताया है। पर जो मुझे ठीक लगता है मैं करती हूँ। अगर आपको ये बातें ठीक लगें तो प्लीज़ मुझे बताइए कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा या नहीं लगा। अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, कमेंट करके मुझे बताइए। मेरे सभी वीडियो देखने के लिए कमेंट सेक्शन का पहला कमेंट ज़रूर देखिए और इसी तरह मेरे साथ बने रहिए दोस्तों। अगली बार फिर आपसे मिलती हूँ, तब तक के लिए नमस्ते।